हेलो एवरीवन, आज डिस्कस करेंगे जनरल साइंस फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट MCQ. ये जो MCQ है आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और उन सारे एग्जाम जिसमें साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सब में ऐसे क्वेश्चंस खास तौर पे पूछे जाते हैं। आपको क्या करना है, बस मेरे साथ जो है इन सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और जो आंसर्स होंगे वो कमेंट बॉक्स में लिखना है और जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएगा आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देते जाना है ताकि आपकी भी प्रैक्टिस मेरे साथ चलती रहे। आगे बात करते हैं तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह है शक्ति का मात्रक क्या है। शक्ति को क्या बोला जाता है? शक्ति को बोला जाता है पावर। और ये पावर का जो मात्रक होता है क्या होता है? हर्ट्स, वोल्ट, वाट या फिर न्यूट्रॉन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा वाट। वाट जो होता है पावर का मात्रक होता है। इसको कैसे दिखा सकते हैं, इसके डिटेल में बात करें तो पावर बराबर जो होता है वर्क बटा टाइम। और ये वर्क बटा टाइम को और कैसे बता सकते हैं, तो वर्क बटे टाइम को लिख सकते हैं जाउल या और जो है सेकेंड। तो इसको जाउल पर सेकेंड भी बोला जाता है या फिर इसी को जो है वाट कहा जाता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बल का मात्रक क्या है? तो बल का मात्रक जो है ऑप्शन है आपके फैराडे, फर्मी, न्यूटन या फिर रदरफोर्ड। तो बल का जो मात्रक होता है वो होता है न्यूटन। और बल को क्या से दिखाते हैं? फोर्स से, और फोर्स को दिखाते हैं एफ से। और ये जो फोर्स बराबर होता है ये होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, या फिर एक्सेलरेशन को त्वरण भी बोलते हैं और मास को द्रव्यमान भी बोलते हैं। और जो ये मास होता है इसका यूनिट होता है केजी और एक्सेलरेशन का होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और इसी को कहा जाता है जो है newton. KG metre per second square को ही कहा जाता है न्यूटन। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कार्य का मात्रक क्या है? कार्य मतलब वर्क, और जो वर्क का मात्रक होता है क्या होता है? इसका जो सही मात्रक है वो है जूल, न्यूटन, वाट या फिर किलोग्राम। इसका जो सही मात्रक है वो है जाउल। और ये जो है वर्क का मात्रक होता है। वर्क बराबर क्या जानते हैं हम लोग? जो वर्क होता है वो होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट या फिर बल गुने विस्थापन। और इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर्स का जो मात्रक होता है वो है न्यूटन और जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो होता है मीटर में। और इसको कैसे दिखा सकते हैं, तो इसको लिखा सकते हैं हम न्यूटन मीटर में, और इसी को जो है जूल कहा जाता है। आगे बात करते हैं, आवृत्ति को मापा जाता है किसमें? हर्ट्स में, रेडियन में, मीटर पे या फिर सेकेंड में। तो आवृत्ति को जो मापा जाता है वो मापा जाता है हर्ट्स में। हर्ट्स इसका सही आंसर है। और हर्ट्स में कैसे मापते हैं? तो आवृत्ति जो है बेसिकली इसका जो फॉर्मूला आता है वन बाई टी, और ये जो वन बाई टी है ये क्या है? समय है। टी बराबर है समय, समय या फिर टाइम। तो एक टाइम पीरियड में जो वेव प्रोपेगेट करता है, वेव जो बढ़ता है, तो किसी खास टाइम पीरियड में जो जितना वेव जो है वहाँ से ट्रांसमिट करेगा, जो वहाँ से फॉलो करेगा, उसी को बोला जाता है आवृत्ति। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। चालक की विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या है? विद्युत प्रतिरोधकता इसको कहा जाता है रेजिस्टिविटी, ठीक है। और इसके ऑप्शंस हैं फैराडे, वोल्ट, एम्पियर, ओम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत प्रतिरोधकता या फिर इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी, इसका जो एसआई यूनिट होता है वो इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। इन सारे में से कोई भी ऑप्शंस नहीं होगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा, चलिए बात करते हैं। जो विद्युत प्रतिरोधकता है उसको बेसिकली रो से दिखाया जाता है। इसके डिटेल में बात करें तो जो रेजिस्टिविटी जो होता है वो आया है रेजिस्टेंस से, और जो रेजिस्टेंस होता है क्या होता है, एक प्रॉपर्टी होता है किसी कंडक्टर में, वो जो है जो फ्लो करता है चार्ज उसको अपोज करता है और उसी को बोलता है रेजिस्टेंस, ठीक है। और उसका जो कैपेबिलिटी होता है उसी को बोलता है रेजिस्टिविटी। तो जो रेजिस्टिविटी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है जो लेंथ है उसका, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है जो एरिया है। और ये डायरेक्टली और इन्वर्सली मतलब क्या हुआ, जितना ज़्यादा लेंथ होगा उतना ही ज़्यादा रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, जितनी लंबी वायर होगी मान के चलिए उतनी ही ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, प्रतिरोधकता होगा। और जितना जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मतलब कि किसी तार की मोटाई, मोटाई जितनी ज़्यादा होगी उतना ही जो है रेजिस्टेंस कम होगा। अगर इस दोनों इक्वेशन को हम कंबाइन करें तो हम लोग लिख सकते हैं R is directly proportional to L upon A. तो ये जो एल अपॉन ए है इसको अगर इसका जो है जो प्रोपोर्शनलिटी को हटाते हैं तो हम लोग क्या देते हैं, एक कांस्टेंट देते हैं, मतलब कि हो जाएगा R directly proportional to L upon A है, और आर का जो, जो रेजिस्टिविटी है, जो रेजिस्टेंस है उसको इक्वेट करते हैं तो यहाँ पे देना होगा एक कांस्टेंट, और यही कांस्टेंट देते हैं हम लोग रो, और यहाँ पे हो जाएगा एल अपॉन ए, ठीक है। और अगर इसी को और डिटेल में हम लोग बताएं तो फाइनल जो इक्वेशन बनेगा वो हो जाएगा रो बराबर क्या हो जाएगा, रो बराबर हो जाएगा आपका आर ए अपॉन एल। और अब देख सकते हैं कि इसका यूनिट क्या होगा, तो आर को दिखाते हैं ओम से, क्योंकि ये रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस का क्या होता है यूनिट ओम होता है। और एरिया देखिए यहाँ पे एरिया समझने का बात है, इसका होता है मीटर स्क्वायर और जो लेंथ है वो होता है मीटर। तो एक मीटर से एक मीटर कट जाएगा, यहाँ बच जाएगा मीटर, तो क्या आ गया हमारा ओम मीटर। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष जो है बेसिकली किसकी इकाई है? दूरी की, आयु की, समय की या फिर प्रकाश की तीव्रता की। तो प्रकाश वर्ष जो है वो बेसिकली दूरी की इकाई है। आप साथ साथ मेरे साथ अटेम्प्ट करते रहें और जो आंसर्स है उसको कमेंट बॉक्स में लिखते रहें और बताएं कि कैसा क्वेश्चन है और आप कैसे अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, इसकी जो वैल्यूज़ हैं वो आप कैसे निकाल रहे हैं वो भी आप जो कमेंट बॉक्स में है बता सकते हैं। आगे बात करें तो एक प्रकाश वर्ष में जो है टोटल कितनी होती है, तो nine point four six, nine point four six into ten raise to power fifteen metre total इसकी लेंथ होती है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो सूर्य का प्रकाश अधिकतम रहा हो, वह जिसमें कार्यभार हल्का रहा हो, वह प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी या फिर सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की औसत दूरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली हुई दूरी, मतलब एक लाइट रे जो है वन ईयर में जितना ट्रेवल करेगा उसी को बोला जाता है प्रकाश वर्ष। आगे बात करते हैं, एक पारसेक तारों संबंधी दूरियों को मापने का मात्रक है जो किसके बराबर होता है? ऑप्शन है 4.25 प्रकाश वर्ष, 3.25 प्रकाश वर्ष या फिर 4.50 प्रकाश वर्ष या फिर 3.05 प्रकाश वर्ष। तो एक पारसेक, एक पारसेक किसके बराबर होता है? तो एक पारसेक जो होता है वो basically three into ten raise to power sixteen के बराबर होता है। और इसको हमें किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा? प्रकाश वर्ष में। तो प्रकाश वर्ष में इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे? एक प्रकाश वर्ष बराबर हम लोग कितना जानते हैं? एक प्रकाश वर्ष बराबर हम लोग जानते हैं nine point four six into ten raise to power fifteen. अब यहाँ है पावर में सिक्सटीन, यहाँ है फिफ्टीन। इसको कैसे सॉल्व करेंगे आइए देखते हैं। तो यहाँ पे जो एक पारसेक बराबर लिखेंगे, एक पारसेक हो जाएगा आपका ten raise to power sixteen और इसमें जो हो जाएगा एक प्रकाश वर्ष जो हो जाएगा वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, nine point four six into fifteen. अब देखिए ये जो यहाँ पे ten raise to power sixteen है, उस ten raise to power sixteen को हम लोग क्या लिख सकते हैं, उस ten raise to power sixteen को अगर उससे एक जीरो हटा दे तो यहाँ पे थर्टी लिखा जा सकता है, और थर्टी लिखा जा सकता है तो टोटल जो हो जाएगा thirty into ten raise to power fifteen हो जाएगा। कैसे, देखिए हम एक पार के एक जो पारसेक है उससे उसको ऐसे लिख सकते हैं thirty into ten raise to power fifteen. जो यहाँ पे सिक्सटीन था, यहाँ पे जो सिक्सटीन था उससे एक जीरो हटाकर इसको थर्टी लिख दिए, और एक प्रकाश वर्ष होता है nine point four six into ten raise to power fifteen. तो अब हमें देखना है ये इसका कितना गुना है, ठीक है। और इसके लिए हम सिंपली नाइन पॉइंट फोर सिक्स से थर्टी को डिवाइड कर देते हैं। नाइन पॉइंट फोर सिक्स से थर्टी को डिवाइड कर देंगे, नाइन पॉइंट फोर सिक्स को थर्टी से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा अप्रोक्स आ जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव के बराबर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव के बराबर। आगे बात करते हैं, अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो साथ में लाइक कर दीजिए, और समझ में आ रहा है तो और बताएं डिटेल में, जो हमारे कमेंट बॉक्स है उसमें आप बता सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, कौन सी इकाई को ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? कौन सी इकाई कौन सी यूनिट को गुना करने पे इंच में प्राप्त होगा? तो जो सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर में किसी एक यूनिट को जो है ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है, ठीक है, क्योंकि एक सेंटीमीटर बराबर होता है ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन इंच। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, एम्पियर क्या मापने की इकाई है? तो एम्पियर से हम क्या मापते हैं? वोल्टेज मापते हैं कि प्रतिरोध मापते हैं, या विद्युत धारा मापते हैं, या फिर पावर मापते हैं? तो एम्पियर से हम लोग मापते हैं विद्युत धारा, एम्पियर इसको ए से दिखाते हैं। और विद्युत धारा बराबर क्या होता है? Charge per unit time, Q by T, जिसमें क्यू क्या है? चार्ज है, और टी क्या है? टाइम है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है जो उत्पादित की जाती है, जो उपभोग की जाती है, बचत की जाती है, या फिर ट्रांसमिशन में ह्रास होता है। ह्रास मतलब जो है लॉस होता है, ट्रांसमिशन में जो लॉस होता है, मतलब कि अगर किसी लॉन्ग कंडक्टर के थ्रू अगर इलेक्ट्रिसिटी आ रही है तो उसमें जो लॉस होगा उसी को कहा जा रहा है ट्रांसमिशन में ह्रास होता है। तो इसका जो सही आंसर है, जो मेगावाट है वो कहाँ की जाती है? जहाँ पे विद्युत का उत्पादन होता है, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, वहीं पे जो है मेगावाट उसको नापने का काम करता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो निम्नलिखित ऐसे यूनिटों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही से मैच किया हुआ नहीं है? ऑप्शन है कार्य, बल, बल, न्यूटन, द्रव्यमान, किलोग्राम, या फिर दाब और डाइन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दाब और डाइन। क्यों होगा? क्योंकि कार्य का यहाँ पे होना चाहिए जूल, सॉरी यहाँ पे कार्य का जूल हो जाएगा, ठीक है। बल का न्यूटन, द्रव्यमान का किलोग्राम। तो अब देखिए कार्य का तो जूल होता है, बल का न्यूटन होता है और द्रव्यमान का किलोग्राम होता है, लेकिन दाब का डाइन होता है वो होता है सीजीएस सिस्टम में, एसआई यूनिट में दाब का क्या होता है? पास्कल, ठीक है, दाब का यूनिट होता है पास्कल। तो इस तरीके से जो चौथा नंबर ऑप्शन है वो गलत है। आगे बात करते हैं एंगस्ट्रॉम किसकी इकाई है? तो एंगस्ट्रॉम है तरंग दैर्ध्य की इकाई और तरंग दैर्घ्य की इकाई है एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम में कितना होता है? एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है ten raise to power minus ten metre. आगे बात करते हैं, निम्नलिखित को सही मिलान कीजिए। उच्च वेग को मैक से नापते हैं, आवृत्ति को एंगस्ट्रॉम से नापते हैं, नापते हैं नहीं नापते हैं, दाब को पास्कल से नाप सकते हैं और ऊर्जा को जूल से नाप सकते हैं। तो सही आंसर क्या हो गया? आवृत्ति एंगस्ट्रॉम। नेक्स्ट बात करते हैं, जल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल संबंधित है। किससे? तो पास्कल किससे संबंधित है? मात्रा से, दब या फिर दबाव से या घनत्व से या शुद्धता से। तो जो पास्कल संबंधित है दबाव से, दबाव यानी कि प्रेशर, ठीक है, या फिर इसको दाब भी कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा एक उष्मा की इकाई नहीं है? तो उष्मा की इकाई कौन सी नहीं है? कैलोरी है, किलो कैलोरी भी है, किलो जूल है या नहीं है, और वाट है। किलो जूल भी जो है उष्मा की ही जो है इकाई है, लेकिन वाट किसकी इकाई है? पावर की इकाई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पारिस्थितिकी दबाव का मात्रक क्या है? पारिस्थितिकी दबाव क्या होता है? मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर। जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो क्या होता है? उसका मात्रक क्या होता है? बार, ठीक है, उसका जो यूनिट होता है वो होता है बार। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अदिश राशि है? तो अदिश राशि की बात करें तो ऑप्शन है आपके बल, दाब, वेब या फिर त्वरण। वेब यहाँ पे ये वाला वेब है, ठीक है, डब्ल्यू ए भी ई वाला वेब है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दाब। दाब जो है एक अदिश राशि है। अब अदिश राशि क्या होती है? तो अदिश राशि एक ऐसा मान होता है, एक ऐसा वैल्यू होता है जिसमें डायरेक्शन नहीं होता है, ठीक है, एक प्रॉपर डायरेक्शन नहीं होगा। दाब हम लोग किसी भी डायरेक्शन में अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तेल के एक बैरल में निम्नलिखित में से कितना होता है? 131 लीटर, एक सौ उनसठ लीटर, 179 लीटर या फिर 201 लीटर। तो इसका जो सही आंसर कितना हो जाएगा? 159 लीटर। आगे बात करते हैं, लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? तो लंबाई की न्यूनतम इकाई कौन सी हो जाएगी? माइक्रोन, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम या फिर फर्मीमीटर। देखिए माइक्रोन जो होता है ten raise to power minus six होता है। नैनोमीटर कितना होता है? Ten raise to power minus nine होता है। एंगस्ट्रॉम कितना होता है? Ten raise to power minus तीन, माइनस दस, ठीक है। लेकिन फर्मी मीटर होता है ten raise to power minus पंद्रह। अब बताइए इसमें सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा है ten raise to power minus पंद्रह। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फर्मी मीटर। तो दोस्तों ये था पूरा सेशन MCQ का, फिजिक्स का। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही आपका कितना मार्क्स आया वो भी आप कमेंट बॉक्स में बताएं और आपकी इम्प्रूवमेंट कैसे और हो सकती है और क्वेश्चन के लेवल के बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथ ही अगर सेशन अच्छा लगा तो लाइक करें और अपने जो फ्रेंड्स हैं जो खास तौर पे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके बीच आप शेयर कर सकते हैं। अगर आपने यह वीडियो देखा तो आपको बहुत thank you और साथ ही अपने दोस्तों के बाद साथ भी शेयर करें। धन्यवाद।